हाई प्रेंट्स मोर्टिन ब्लोग चैनल में आप तभी का स्वागत हैं तो सिंपली आज के इस ब्लोग में हम लोग दिखाने वाले हैं अपनी सर्चों की खेती और गन्य की खेती फिलाल किस तरीके से लगा है यहां पर तो अभी हमारे भाई के हाथ में जो गन्ना है सिंपली अभी इसे ले जा रहे हैं घर पर दिखाने के लिए अभी गन्ने की बुवाई करना है तो फिलाल तब तक आप लोग देखिए घर सर्चों की खेती लगी कितनी अच्छी लग रही है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है गाई इस फिलाल तो अपी चल ले हैं आप सभी अब लोग लोग ले जा रहे हैं इसका सेंपल दिखाएंगे इस गन्ने का जमा के देख लेंगे कैसे गन्ना नरद जामेगा की नहीं जामेगा तो आज इसकी बवाई करेंगे अब लोग देखते रहे हैं तो फिलाल अभी हम लोग आ गया है खेत में और यहां पर जो है अब लोग अभी वीडियो पर ऐसे ही बने रही है तो आप लोग को मैं दिखा दे रहा हूं अभी दिखाते हैं कि हम लोग क्या क्या फसल कर यहां पर बोते हैं और हमारी यह जो गन्ना लिये चल रहे हैं इसे बोना है बोकर देखेंगे कैसे जामता है तो फिर आगे पूरा खेत बोएंगे और देख सकते हैं यह मेरे गन्ने का खेत है मेरा इसी गन्ने में से मैंने गन्ना लिया है और मतलब गन्ना बोना है तो आपको दिखा दे रहे हैं और अभी आपको दिखाएंगे कि हम लोग सरसो भी बोए हैं यहों बोए हैं और रिफाइन की खेती भी करते तो अभी आगे चल कर दिखा रहे हैं आप लोग वीडियो में बने रही है तक मैं यहां पर चल रहा हूं रास्ता थोड़ा गड़बड है यहां का देख सकते हैं यहां पर गन्य का खेत यहां से खतम हो रहा है और अब कि रिफाइन की खेत की तरफ चल रहे हैं देख लेजिए यहां का ब्यूज कितना अच्छा आ रहा है वीडियो में देखते चलिए आप लोग अधिन पहुंच गये हैं हम लोग यहां रिफाइन के खेट तक तो गाइज हम लोग रिफाइन खेट में आगे हैं फिलाल आप सुने को दिखाने के लिए और बगल में इसका फूल है कि अच्छी लग रही है फिलाल देख लिजिए बहुत अच्छा लग रहा है तो यह रिफ वह पीला होता है अभी हम सरसों का भी फूल आपको दिखाएंगे रिफाइंड का यही पहचान है कि इसका फूल सफेद होता है तब तक आप लोग वीडियो में बने रहिए तब तक हम आपको लाही का खेट भी दिखा रहे हैं दिखा दे वहाई कितना अच्छा लग रहा है क इसे मौसम भी आज का बहुत अच्छा है फिलाल साम का मौसम है और हमारे साथ ऐसे आप सभी लोग जुड़े रही है तो गाईज हम लोग अभी गेहूं के खेत में आगे हैं और यहां के जो जानोर हैं मतलब सारा गेहूं खा लिया है फिलाल कुछ हो नहीं रहा है बहुत को सहोगा ही हमारे लिए बहुत दुखत स्माचार है कि जो छुटे साण्ड ऑबएरा होते हैं तो वो पूरा फसल खा लिए हैं लगभद क्येहूं के खेत ही बरबात कर लें गेहूं जो होता ये खाने में बहुत नरम सा होता है तो इसलिए गेहूं को ज्यादा साण लोग पसंद करते हैं और यह तो हमारे योगी जी का किरपा है ही जो कि सान बहुत ज्यादा यहां भूमते रहते हैं अभी मैंने देखा तो वहां कम से कम 5060 खड़े हुए थे तो वहां हम लोग उनके किनारे गए ही नहीं तो अगर ज्यादा नजदीक जाते तो हो सकता था हम पर के दिए पर गेहु बचाने के लिए मतलब कि इस रुच्छा करनी परती है यह दारवार मतलब बहुत सारे लगे हुए हैं इसमें तारवार लगा था तो साब लोग नहीं खा पाई है इतनी प्रच्छा करने के बावजूद भी गेहु खा जाता है फिलाल अभी हम लोग दि देखने के लिए फिलाल फिर भी आकर ना जाने किस तरीके से खा लेते हैं मैं पता ही नहीं चलता तो फ्रेंट्स आप लोग हमारे साथ हैटे जुले रही है अभी हम आपको सरसो की खेती दिखाने जा रहे हैं सिंपली गाई सम लोग पहुंच चुके हैं लाही की खेती में अब यह आप सो भी को दिखाएंगे कि अच्छी लगी हुए बहुत अच्छा लग रहा है मैं सरसो की खेती हैं दिखा देखो भाई आप लोगों से मैंने कहा था कि जो सरसो क्या कहते हैं रिफाइंड का फूल हो सबसे अच्छा उपा है कि आप लोग उसके फूल को देख लिजे कि कौन सा पीला है और कौन सा सफेद अगर पीला होगा तो सरसो होगा और अगर सफेद होगा तो रिफाइंड होगा तो गाईज अब हम आप लोग को यहीं बताना चाहते हैं कि ऐसे ही हम आपको ब्लॉग देते रहेंगे और आप लोग अगर वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे आगे ऐसे ही वीडियो हम आपको देते रहेंगे धन्यवाद गाईजा आप सभी का